हेलो दोस्तों नमस्कार, political science learning में आप सभी का स्वागत है। हम लोग practice MCQ कर रहे हैं indian polity के, जिसमें आज हम लोग Basic Structure Doctrine को देखेंगे। तो आइए देखते हैं आज का जो पहला क्वेश्चन है वो क्या है। फर्स्ट क्वेश्चन है, in which year Shankari Prasad case happened. Shankari Prasad case किस वर्ष हुआ था ये आपको बताना है। 1951 में हुआ था। इस केस की प्रमुख क्या बातें हैं उसको देख लेते हैं। Shankari Prasad case जो हुआ था 1951 में हुआ था। इसके द्वारा जो है तो फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट जो हुआ था 1951 में, उसमें उसकी कॉन्स्टिट्यूशनल वैलिडिटी को चैलेंज किया गया था। इस एक्ट के द्वारा जो right to property है उसको कर्टेल करने की कोशिश की गई थी। इस के-, केस में जो है तो सुप्रीम कोर्ट ने यह निर्णय दिया, यह रूल दिया कि जो पार्लियामेंट के पास पावर है किसी भी कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट के प्रोविजंस को चेंज, अमेंड करने की Article 368 के अंतर्गत, वो जो है तो उसमें पाव-, अम, ये भी शामिल है जो फंडामेंटल राइट्स है उसको भी वो कॉन्स्टिट्यू-, पार्लियामेंट जो है तो अमेंड कर सकती है। ठीक है, साथ ही साथ इसमें जो वर्ड मेंशन है Article 13 में लॉ, उस, उसमें जो है तो ऑर्डिनरी लॉज केवल आते हैं। इसमें कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट यानी जो कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ होते हैं, कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट के द्वारा जो अगर कोई परिवर्तन किया जाता है उसमें उसको इंक्लूड नहीं किया जा सकता। इस प्रकार इस केस के द्वारा सुप्रीम कोर्ट ने यह निर्णय दिया कि पार्लियामेंट के पास पावर है कि वो किसी भी प्रोविजंस को, कॉन्स्टिट्यूशन के किसी भी प्रोविजंस को अमेंड कर सकती है। इसमें फंडामेंटल राइट्स भी इंक्लूड है। साथ ही साथ इस प्रकार के जो लॉ होंगे उसको Article 13 के अंतर्गत नल और वाइड घोषित नहीं किए जाएंगे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, in which case the constitutional validity of the seventeenth amendment act 1964 was challenge. तो सेवनटीन्थ अमेंडमेंट एक्ट में जो परिवर्तन हुआ था उसको किस केस के द्वारा चैलेंज किया गया था? इसको Golak Nath case के द्वारा चैलेंज किया गया था। Golak Nath case में जो है तो, अ, सुप्रीम कोर्ट में कॉन्स्टिट्यूशनल वैलिडिटी जो थी सेवनटीन्थ अमेंडमेंट एक्ट की, उसको चैलेंज किया गया था। इस अमेंडमेंट एक्ट के द्वारा कुछ ऐसे एक्ट्स थे जिसको नाइन्थ शेड्यूल में रख दिया गया था। ठीक ना, तो सुप्रीम कोर्ट ने इस, इसमें यह निर्णय दिया कि जो पार्लियामेंट के पास पावर है कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट करने के लिए, उसमें वह पाल-, जो लोगों के फंडामेंटल राइट्स है, मौलिक अधिकार है, उसको जो है तो अमेंड नहीं कर सकती, उसको चेंज नहीं कर सकती। साथ साथ ये इसमें यह भी निर्णय दिया कि जो Article 13 में है उसमें जो लॉ है उसमें कॉन्स्टिट्यूशनल लॉज भी इंक्लूड किए जाते हैं। यानी कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट के द्वारा कोई भी अगर ऐसे लॉ बनाए जाते हैं जो किसी भी व्यक्ति के फंडामेंटल राइट्स के वायलेट कर रहे हैं तो उसको नल और वाइड घोषित किया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following are the consider as a part of basic structure of Indian constitutions. तो इनमें यहाँ पर कुछ प्रोविजंस दिए हैं, आपको बताने हैं ये कौन से प्रोविजंस ऐसे हैं जो कॉन्स्टिट्यूशंस के बेसिक स्ट्रक्चर में शामिल हैं। Republican and democratic form of government, ये कॉन्स्टिट्यूशंस का बेसिक स्ट्रक्चर है। सेकुलर कैरेक्टर जो है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशंस का वो भी बेसिक स्ट्रक्चर में आता है। Division between fundamental rights and directive principles, ये आपका बेसिक स्ट्रक्चर में नहीं आता। Federal character of the constitution, ये भी आपका बेसिक स्ट्रक्चर में आता है। तो यहाँ पर आपका डी नंबर जो आपका ऑप्शन है वो करेक्ट है। अब देख लेते हैं इसका डिटेल एक्सप्लेनेशन, तो कौन कौन सी चीज़ें फंडामेंटल बेसिक स्ट्रक्चर में आती हैं ये देख सकते हैं आप।
पहला जो ऑप्शन था republican and democratic form of government, दूसरा secular character of the constitution और तीसरा federal character of the constitution. Fundamental rights और डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स के बीच जो डिवीजन है वो बेसिक स्ट्रक्चर का पार्ट नहीं है। जो बेसिक स्ट्रक्चर का फीचर है ये Kesavananda Bharati case के द्वारा आया था। इसमें जो तो वेरियस जजमेंट के द्वारा कुछ प्रोविजंस हैं जिनको बेसिक स्ट्रक्चर के अंतर्गत शामिल किया जाता है। इसको कहीं भी क्लियरली नहीं डिफाइन किया गया है, ना तो सुप्रीम कोर्ट के द्वारा न तो पार्लियामेंट के द्वारा। अब इस बेसिक स्ट्रक्चर के क्या बेसिक कैरेक्टर्स हैं या एलिमेंट्स हैं उसको देख लेते हैं। सुप्रीमेसी ऑफ the constitution यानी कॉन्स्टिट्यूशन की जो है सर्वोच्चता वो बेसिक स्ट्रक्चर में आता है। Sovereign democratic republican nature of Indian polity, तो indian polity का जो सोवरेन डेमोक्रेटिक रिपब्लिकन नेचर है वो भी बेसिक स्ट्रक्चर में आता है। Secular character of the constitution भी आपका बेसिक स्ट्रक्चर में आएगा। Separation of the power between legislature, executive और जुडिशरी के बीच जो पावर ऑफ सेपरेशन है वो भी बेसिक स्ट्रक्चर में है, ठीक ना। Federal character of the constitution आपका बेसिक स्ट्रक्चर में है। Unity and integrity of the nations जो है वो भी आपका बेसिक स्ट्रक्चर में आता है। वेलफेयर स्टेट्स का जो स्टेटस है वो भी आपका बेसिक स्ट्रक्चर में आता है। जुडिशियल रिव्यू हो गया, freedom and dignity of the individuals हो गए, पार्लियामेंट्री सिस्टम हो गया, रूल ऑफ लॉ हो गया, ठीक ना। इसके अलावा harmony and balance between the fundamental rights and directive principles हो गया, तो ठीक ना। तो डिवीजन नहीं है बल्कि हार्मनी और बैलेंस जो है वो फंडामेंटल राइट और डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स के बीच वो आपका बेसिक स्ट्रक्चर है, ना कि डिफरेंसेस, ठीक ना। फिर प्रिंसिपल्स ऑफ इक्वलिटी आपका हो गया, फ्री एंड फेयर इलेक्शंस हो गया, इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी हो गया, limited power of parliament to amend constitution, ये भी है आपका बेसिक स्ट्रक्चर, बेसिक स्ट्रक्चर का, ठीक ना। इसके अलावा इफेक्टिव एक्सेस टू जस्टिस हो गया, प्रिंसिपल्स अंडरलाइंग फंडामेंटल राइट्स के अंतर्गत जो प्रिंसिपल्स हैं वो आपके बेसिक स्ट्रक्चर में आ गए हैं, ठीक है। पावर ऑफ सुप्रीम कोर्ट्स की जो है आर्टिकल 32, 136, 141, 142 के अंतर्गत वो भी आपके बेसिक स्ट्रक्चर में आएंगे। साथ ही इसी तरह जो हाई कोर्ट्स की पावर है आर्टिकल 226 और 227 में वो भी आपके बेसिक स्ट्रक्चर्स में आएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन है, दो स्टेटमेंट दिए हैं आपको, करेक्टली कौन सी स्टेटमेंट है वो आपको फाइंड करना है, ठीक ना। The power of amendment under Article 368 does not include the power, uh, to alter the basic structure of the constitution. तो ये सही है, Kesavananda Bharati केस के द्वारा यह बेसिक स्ट्रक्चर का डॉक्ट्रिन दिया गया था, जिसमें यह कहा गया कि जो पार्लियामेंट के पास पावर है आर्टिकल 368 के तहत कॉन्स्टिट्यूशन को अमेंडमेंट करने के लिए, उसमें जो है तो बेसिक स्ट्रक्चर को अल्टर करने की पावर उसके पास नहीं है। तो स्टेटमेंट वन करेक्ट है, ठीक ना। स्टेटमेंट टू क्या है, the right to equality does not form a part of basic structure of the constitution. तो अभी हमने देखा कि जो राइट टू इक्वलिटी है ये बेसिक स्ट्रक्चर का पार्ट है, तो यहाँ लिखा है डज not part, तो ये आपका इनकरेक्ट स्टेटमेंट है। यहाँ पर स्टेटमेंट केवल फर्स्ट आपका करेक्ट है, तो यहाँ पर जो आपका ऑप्शंस होगा वो सी नंबर आपका ऑप्शंस करेक्ट होगा, ठीक ना।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, which one of the following is correct statement. तो यहाँ पर आपको करेक्ट स्टेटमेंट पता करना है, ठीक ना। Power of parliament to amend the constitution of India as a constitutional power was laid down under article 368 by. तो किस एक्ट के द्वारा जो है तो यह निश्चित किया गया कि जो पावर के पास, पार्लियामेंट के पास पावर है कॉन्स्टिट्यूशन को अमेंडमेंट करने को, संशोधित करने के लिए, वो पार्लियामेंट की कॉन्स्टिट्यूशनल पावर है, ठीक ना। ये कहा गया था Twenty-fourth Amendment Act 1971 में इंदिरा गांधी के कार्यकाल में, ठीक ना। तो ये Twenty-fourth Amendment Act है, याद रखिएगा। तो Twenty-fourth constitutional amendment act 1971 जो आया था, ये Golak Nath case में जो निर्णय दिया गया था सुप्रीम कोर्ट के द्वारा, उसको ओवर रूल, उसको ओवरटर्न करने के लिए किया गया था, ठीक ना। और इसके द्वारा यह इस कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट के द्वारा, Twenty-fourth कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के द्वारा यह प्रोविजन किया गया कि जो पार्लियामेंट के पास पावर है अमेंडमेंट करने के लिए पार्लियामेंट कॉन्स्टिट्यूशंस को, वो अनलिमिटेड है, ठीक ना। उसमें फंडामेंटल राइट्स को भी इंक्लूड किया जा सकता है, यानी फंडामेंटल राइट्स में भी वो परिवर्तन कर सकते हैं, ठीक ना। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन, In which case did the Supreme Court pronounce the judgment for the first time that the basic structure of the Constitution cannot amend by Parliament? तो पहली बार किस केस में जो होता है यह कहा गया कि जो कॉन्स्टिट्यूशन का बेसिक स्ट्रक्चर है उसको पार्लियामेंट के द्वारा अमेंड नहीं किया जा सकता? तो ये फेमस केस है Kesavananda Bharati case, जो 1973 में हुआ था। इस केस के द्वारा जो है तो पार्लियामेंट ने यह कहा था कि जो पार्लियामेंट के पास, सुप्रीम कोर्ट ने यह निर्णय दिया कि जो पार्लियामेंट के पास पावर है कॉन्स्टिट्यूशन को अमेंड करने के लिए वो अनलिमिटेड नहीं है, बल्कि वो बेस कोई भी ऐसा परिवर्तन नहीं कर सकता कि जो कॉन्स्टिट्यूशन के बेसिक स्ट्रक्चर्स को डिस्ट्रॉय करे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which one of the following correct statement is correct. तो करेक्ट स्टेटमेंट आपको आइडेंटिफाई करना है। The constitution clearly lays down the what is the basic structure is. तो बेसिक स्ट्रक्चर क्या है कॉन्स्टिट्यूशन में कहीं नहीं डिफाइन है, ना सुप्रीम कोर्ट ने डिफाइन किया है ना पार्लियामेंट ने, ठीक ना। The Supreme Court has elaborately defined the basic structure of the Constitution. Supreme Court ने नहीं डिफाइन किया है। The Law Commission of India with the help of Attorney General of India define the basic structure of the Constitution. तो लॉ कमीशन ने भी नहीं डिफाइन किया है। Neither Supreme Court nor Parliament have defined the basic structure of the Constitution. तो न पार्लियामेंट ने न सुप्रीम कोर्ट ने किसी ने भी बेसिक स्ट्रक्चर को, डॉक्ट्रिन को डिफाइन नहीं किया है, बल्कि ये वेरियस जो जजमेंट्स हुए हैं उसके द्वारा ये प्रिंसिपल्स क्या क्या एलिमेंट्स हैं बेसिक स्ट्रक्चर में वो सामने आए हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which one of the following amendment inserted the provision saying that nothing in Article 13 shall apply to any amendment made under Article 368? यानी किस अमेंडमेंट के द्वारा यह कहा गया कि जो Article 13 में लॉ वर्ड है वो अंडर आर्टिकल अगर 368 के अंदर कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट किया जाता है तो वहां पर अप्लाई नहीं होगा। तो ये हुआ था सेवनटीन।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, under Article 368 the parliament has no power to repeal the fundamental right because these are. तो Article 368 के पास पावर, पार्लियामेंट के पास पावर नहीं है कि वो फंडामेंटल राइट को रिपील करे। क्यों नहीं रिपील कर सकती? क्योंकि जो पार्लियामेंट फंडामेंटल राइट होते हैं वो पार्ट होते हैं basic structure of the constitution के। इस कारण जो है तो पार्लियामेंट जो है तो फंडामेंटल राइट्स को रिपील नहीं कर सकती या खत्म नहीं कर सकती। तो ये आपका ऑप्शन डी नंबर होगा, part of the basic structure of the constitution. और ये बेसिक स्ट्रक्चर का कॉन्सेप्ट आपका Kesavananda Bharati case 1973 के द्वारा आया था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which one of the following case prompted the parliament to enact twenty fourth constitutional amendment act, ठीक ना। तो किस केस के कारण जो है तो पार्लियामेंट ने यह निर्णय लिया कि जो twenty fourth amendment constitutional amendment act लाया जाए, यानी किसने उसको प्रेरित किया? तो ये Golak Nath case 1967 का जो था उसने यह प्रेरित किया कि जो पार्लियामेंट है वो constitutional amendment twenty fourth constitutional amendment act लेकर आए, जिसके द्वारा जो है तो पार्लियामेंट को यह पावर दी गई कि वह किसी भी पार्ट को कॉन्स्टिट्यूशन के किसी भी पार्ट्स को अमेंड कर सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ पर आपको दो स्टेटमेंट दिए हैं, आपको स्टेटमेंट करेक्ट है कि नहीं वो आपको पता करना है, क्या करेक्ट एक्सप्लेनेशन है कि नहीं वो भी आपको फाइंड करना है। By amendment parliament can not destroy the basic feature of the constitution. तो अमेंडमेंट के द्वारा पार्लियामेंट बेसिक जो फीचर्स है कॉन्स्टिट्यूशन को उसको डिस्ट्रॉय नहीं कर सकती, ये स्टेटमेंट बिल्कुल करेक्ट है, ठीक है। नेक्स्ट स्टेटमेंट है, the power to amend does not include the power to abridge the constitution. यानी जो पावर ऑफ अमेंडमेंट है पार्लियामेंट के पास वो जो है तो एब्रोगेट नहीं कर सकती खुद कॉन्स्टिट्यूशंस को, ठीक ना। तो ये भी आपका करेक्ट स्टेटमेंट है, ठीक ना। तो यहाँ पर आपको दोनों स्टेटमेंट करेक्ट है और साथ ही साथ करेक्ट एक्सप्लेनेशंस भी है, ठीक ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the Supreme Court invalidate a provisions of forty second amendment act which enlarge the scope of Article 368 amend the fundamental right on the ground that। तो सुप्रीम कोर्ट ने जो है तो इनवैलिडेट कर दिया था Forty-second Amendment Act जो हुआ था उसको। तो इसके द्वारा जो है तो स्कोप बढ़ाया गया था Article 368 का, जिसके द्वारा फंडामेंटल राइट्स को अमेंड किया जा सकता है। तो किस आधार पर इसको इनवैलिडेट किया था? इस, इस आधार पर किया था कि जो पार्लियामेंट के पास पावर हो गई है अमेंडमेंट करने के लिए, वो एब्रोगेट कर सकते हैं basic features of the constitution को। इस आधार पर इसको इनवैलिडेट कर दिया गया था forty seven forty second amendment act जो आया था, ठीक ना, 1976 में आया था, ठीक ना। तो इसको एक्ट ऑप्शन नंबर आपका क्या करेक्ट होगा? C number, amendment abrogate a basic feature of the constitution. तो धन्यवाद दोस्तों, ये था practice MCQ on basic structure of the constitutions. यह वीडियो आपको कैसा लगा है आप अपने कमेंट्स के माध्यम से हमें जरूर बताइएगा। साथ ही साथ आप हमारे इस वीडियो को लाइक करें, हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि जो इस तरह की वीडियो है वो आप तक पहुंच सके। धन्यवाद, thank you.